गांव के किनारे बसा एक छोटा सा परिवार था, राम और उनकी पत्नी सीता। राम एक साधारण किसान थे जो अपनी मेहनत और लगन से अपना गुजारा करते थे। उनकी पत्नी सीता एक बहुत ही दयालु और सहनशील महिला थीं। सीता का स्नेह और समर्पण अपने परिवार के प्रति अद्वितीय था। उनके पास जो भी था उससे वे न केवल अपने घर की देखभाल करतीं, बल्कि जो भी जरूरतमंद आता उसकी भी मदद करतीं। एक राम, एक मेहनती किसान जो अपने परिवार की खुशहाली के लिए दिन रात मेहनत करता है। उसे अपनी पत्नी की अच्छाइयों का गर्व है, पर समाज के कई अन्य लोग उसकी इस दयालुता का फायदा उठाने की कोशिश करते हैं। दो सीता, एक दयालु और सहनशील महिला जो हर किसी की मदद करने के लिए तत्पर रहती है। उसकी अच्छाई को कई लोग उसकी कमजोरी मानते हैं, लेकिन उसका विश्वास हमेशा सही रहता है। तीन रघु, गांव का एक धनी व्यापारी जो स्वार्थी और लालची है। वह सीता के दयालु स्वभाव का फायदा उठाने की कोशिश करता है, लेकिन अंत में वह अपनी गलतियों से सीखता है। चार गांव के लोग। कुछ लोग सीता की दयालुता की तारीफ करते हैं, जबकि कुछ लोग उसका मजाक उड़ाते हैं और उसकी उदारता का मजाक बनाते हैं। सीता का स्वभाव इतना सरल और सौम्य था कि गांव के हर व्यक्ति के लिए वह हमेशा मदद का हाथ बढ़ाती थी। चाहे किसी के घर में अनाज की कमी हो या कोई बीमार हो, सीता अपने घर के साधनों से सबकी मदद करती थी। गांव के बहुत से लोग सीता की इस आदत से प्रभावित थे, पर कुछ लोग ऐसे भी थे जो उसकी इस अच्छाई का मजाक उड़ाते थे और उसके ऊपर ताने कसते थे कि तुम्हारी यह उदारता एक दिन तुम्हें मुश्किल में डाल देगी। घटना। एक दिन गांव में एक बुआ व्यक्ति आया जो बहुत ही भूखा और असहाय दिख रहा था। उसने गांव के कई दरवाजे खटखटाए, लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की। जब वह सीता के घर आया तो बिना कुछ कहे सीता ने उसे भोजन कराया, उसे अपने घर में ठहरने की जगह दी और उसके कपड़े भी साफ किए। राम ने सीता से कहा, तुम्हारी यह आदत ठीक नहीं है, हर किसी पर भरोसा मत करो। लेकिन सीता ने शांतिपूर्वक कहा, अगर मैं नहीं करूंगी तो कौन करेगा? गांव के कुछ लोग, खासकर रघु जैसे व्यापारी, सीता की इस उदारता का फायदा उठाने की योजना बनाते हैं। वे उसे बेवकूफ बनाकर उसके पति से धन ऐंठने की योजना बनाते हैं। रघु ने एक दिन सीता के सामने खुद को गरीब और असहाय बनाकर पेश किया और अपनी बीमारी का बहाना बनाया। सीता ने तुरंत उसकी मदद करने का निश्चय किया और अपने पति राम को रघु की सहायता के लिए धन देने के लिए कहा। राम ने पहले तो मना किया, लेकिन फिर सीता के विश्वास के कारण मान गया। कुछ दिनों बाद रघु ने वही पैसे वापस करने का वादा किया, लेकिन जैसे ही सीता और राम ने उसे पैसे दिए, रघु ने अपने असली रंग दिखाने शुरू किए।
वह पैसे वापस नहीं करना चाहता था और सीता को बेवकूफ बनाने की सोच रहा था। चरम बिंदु। कुछ समय बाद गांव में एक और घटना घटी, जहां रघु और उसके साथियों ने गांव के गरीबों की जमीन हड़पने की कोशिश की। इस बार गांव के सभी लोग सीता के पास मदद मांगने आए, क्योंकि वे जानते थे कि वह हमेशा न्याय और मदद का हाथ बढ़ाती है। सीता ने अपने बुद्धिमानी और दयालुता से रघु की साजिश को बेनकाब कर दिया। कहानी का अंत तब होता है जब रघु अपनी गलतियों को समेटता है और अपनी भूल के लिए सीता और राम से माफी मांगता है। वह न केवल अपने किए पर पछताता है, बल्कि गांव के बाकी लोगों को भी यह सिखाता है कि दयालुता कोई कमजोरी नहीं होती, बल्कि यह सबसे बड़ी ताकत होती है। सीता की दयालुता और सहनशीलता ने सभी का दिल जीत लिया और गांव में उसका आदर और बढ़ गया। सीता का चरित्र इस बात का प्रमाण बन गया कि सच्ची दयालुता और निस्वार्थ सेवा किसी भी परिस्थिति में हार नहीं मानती, और जो लोग इसे कमजोरी समझते हैं, वे अंत में अपनी ही चाल में फंस जाते हैं।